नशे की हालत में दिव्या भारती इसी मनहूस और लावारिस बिल्डिंग के बालकनी से गिरकर मौत हो गई थी। दिव्या भारती इतनी तेजी से इस पाँच मंजिला बिल्डिंग से गिरी कि इनके शरीर के आधे से ज़्यादा खून कुछ ही सेकंड में बाहर निकल गया था। जब तक दिव्या को अस्पताल ले जाया गया, तब तक दिव्या ने अस्पताल में ही अपना दम तोड़ दिया। उस समय दिव्या भारती मात्र 19 साल की थी और वह इतनी छोटी उम्र में ही इस दुनिया को छोड़कर चल बसी। दोस्तों, आज हम इसी की पूरी सच्चाई बताएँगे कि दिव्या भारती की मौत आखिर कैसे हुई, आखिर उसके बालकनी में ऐसा क्या था जहाँ से गिरकर वह मर गई। असली सच्चाई जानकर आपकी भी पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। दोस्तों, दिव्या भारती का जन्म 25 फरवरी 1974 को मुंबई में हुआ था। दिव्या के पिता उस समय छोटा मोटा काम किया करते थे और दिव्या की माँ घर संभालती थी। यह बचपन से ही बहुत सुंदर थी। जब दिव्या को स्कूल भेजा गया तो उन्हें पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था, क्योंकि उन्हें एक्टिंग और डांसिंग का बहुत शौक था। आखिरकार उन्होंने नौवीं कक्षा में ही अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ दी। यह बचपन से ही बहुत चुलबुली और तेज दिमाग की थी। दिव्या भारती बचपन से ही फिल्मी दुनिया में अपना नाम बनाना चाहती थी। इसके लिए उन्होंने सब कुछ छोड़ छाड़ के मॉडलिंग में अपना कदम रखा। खूबसूरत होने की वजह से सब इन्हीं देखा करते थे और हर चीज़ में यह सबसे आगे भी हो जाती थी। इसके बाद इन्हें सब जानने लगे। इन्होंने कई सालों तक कई जगह ऑडिशन दिए ताकि इन्हें कोई फ़िल्म में काम करने मिल जाए। कई कोशिश करने के बाद दिव्या को एक तेलुगु फ़िल्म में काम करने का मौका मिला। उस समय मात्र यह सोलह साल की थी। यह एक तेलुगु फ़िल्म थी जिसमें उन्होंने काम किया था, पर इससे उन्हें कुछ ज़्यादा कामयाबी नहीं मिल सकी। दिव्या इस मूवी से बिल्कुल भी खुश नहीं थी। वह एक ऐसे मूवी में काम करना चाहती थी जिसे पूरा भारत उन्हें जानने लगे। इसके बाद दिव्या पूरी तरह मायूस हो गई और हिंदी फ़िल्मों में छोटे मोटे किरदार निभाने लगी। पर जब साल 1992 आया तो दिव्या की किस्मत ही बदल गई, जब उन्हें सनी देओल के साथ विश्वात्मा मूवी में काम करने का मौका मिला। यह उस समय की सबसे ज़्यादा एक्शन से भरपूर मूवी थी। इस मूवी का गाना जब सात समुंदर पार में तेरे पीछे गाना आया तो चारों तरफ़ इस गाने ने टहलका ही मचा दिया। इस गाने में दिव्या भारती के किरदार ने सबको पीछे छोड़ दिया। यह भारत में इतनी पॉपुलर हो गई थी कि हर जगह इन्हीं की पोस्ट दिखाई देती थी। दिव्या उसी दिन से रातों रात स्टार बन गई थी। आर्केस्ट्रा से लेकर शादी ब्याह में हर जगह दिव्या के गाने बजते थे। उस समय दिव्या के टक्कर में कोई भी एक्ट्रेस नहीं थी। इसके बाद दिव्या को धराधर मूवी में काम करने के ऑफर आने लगे। इन्होंने लगातार दस सुपरहिट फ़िल्मों में काम किया, जिसमें जीत से लेकर शोले शबनम शामिल थी। शाहरुख से लेकर गोविंद भी दिव्या के फ़ैन बन चुके थे। इतनी कम उम्र में दिव्या ने हद से ज़्यादा चीज़ अचीव कर ली थी। दिव्या अब 18 साल की हो चुकी थी। तभी इन्हें फ़िल्म प्रोड्यूसर साजिद नाडियाडवाला से प्यार हो गया था। ये दोनों फिल्मी सेट पर घंटे तक साथ बिताते थे और बातें करते थे। इन दोनों की प्यार की खबर चारों तरफ़ फैल गई थी। दिव्या भारतीय साजिद के करीब इतना आ चुकी थी कि दोनों आपस में शादी करना चाहते थे, पर दिव्य साजिद से उम्र में काफ़ी छोटी थी। इसके बावजूद भी दिव्या ने 1992 में शादी कर ली।
इस शादी से कोई भी खुश नहीं था, ना ही इसके माता पिता और यह शादी दिव्या चुपके से शादी कर ली थी। इनकी शादी में इनके परिवार से कोई भी नहीं गया था। शादी के बाद काफी दिनों तक दोनों साथ रहे, पर जल्द ही यह शादी मातम में बदलने वाली थी। दिव्या भारती अपने मां बाप से दूर इसी तुलसी अपार्टमेंट में रहती थी, जिसे उन्होंने खरीदा था। 5 नवंबर 1993 की रात को दिव्या भारती और उनकी दो दोस्त आपस में बैठकर बातें कर रही थीं और ड्रिंक पार्टी चल रही थी। किचन में खड़ी होकर काम वाली इन सब के लिए खाना बना रही थी, जो दिव्या को बचपन से ही जानती थी। दिव्या भारती उस दिन कुछ ज्यादा ही नशे में थी। दिव्या भारती बात करते करते अपने किचन रूम के खिड़की पर जाकर बैठ गई, जहां पर कोई भी जाली या लोहा नहीं लगा हुआ था। अचानक दिव्या का शरीर काबू में नहीं रहा और वह डायरेक्ट इसी बिल्डिंग से नीचे गिर गई। वह इतनी जोर से और नीचे गिरी कि दिव्या वहीं पर ही दम तोड़ने वाली थी। उसके तुरंत बाद दिव्या का अस्पताल ले जाया गया, पर अस्पताल में जाते ही डॉक्टर ने बताया कि दिव्या अब इस दुनिया में नहीं रही। यह खबर सुनकर सबका दिल अब टूट चुका था कि दिव्या अब इस दुनिया में नहीं रही। दिव्या के मां बाप को आज भी यकीन नहीं होता है कि उनकी बेटी अब इस दुनिया में नहीं है। उस समय दिव्या मठ 19 साल की थी। वह अपने पिता की लाडली बेटी थी। दिव्या की मौत की वजह से कुछ लोगों ने उनके पति साजिद पर आरोप लगाया, क्योंकि उनके पति का उठना बैठना अंडरवर्ल्ड के गुंडे और डॉन के साथ था। दिव्या भारतीय को अपने पति साजिद से नहीं बनती थी और हमेशा दिव्या टेंशन में रहती थी, इसलिए उन्होंने शराब पीना शुरू कर दिया था। उसके बाद पुलिस ने इस केस की काफी छानबीन की और कई सालों तक यह केस चला और बाद में पुलिस ने सारी सच्चाई बताई दिया। पुलिस ने बताया कि दिव्या की मौत का असली कारण छत से गिरना था, क्योंकि वह हद से ज्यादा नशे में थी और उसके शरीर का बैलेंस बिगड़ चुका था। इसके अलावा दिव्या ने ही सुसाइड भी नहीं किया था और ना ही किसी ने दिव्या की जान लेने की कोशिश की। इससे साफ साफ जाहिर हो चुका था कि दिव्या के पति साजिद बेकसूर थे। दिव्या भारतीय बहुत छोटी उम्र में ही अपने आप को इतना बड़ा बना लिया था कि उनकी फिल्में ताबड़तोड़ एक्शन और सबसे ऊपर थी। आज भी दिव्या भारतीय को कई लोग याद करते हैं और उनकी फिल्में देखते हैं।